नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर। उसके बाद बात करेंगे इंट्राडे ट्रेडिंग की, हम बात करेंगे PIVOT POINTS की। PIVOT POINTS पे पूरी मास्टरी हासिल करने की हम कोशिश करेंगे इस वीडियो में। वीडियो लंबी होगी, लेकिन अगर आपने इस वीडियो को अंत तक देख लिया तो यकीन मानिए आपकी प्रॉफिटेबल ट्रेडर की जर्नी यहीं से शुरुआत हो जाएगी। मैं अपनी बात अगर करना चाहूँ तो ये जो यूजफुल, अ, डेटा हमें प्रोवाइड करता है PIVOT POINTS, यही एक कारण था जो मुझे एक लॉस मेकिंग ट्रेडर से प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनाया। यानी कि पहली बार जब मैं प्रॉफिटेबल बना तो उसका पूरा श्रेय जाता है PIVOT POINTS को, और मैं एकदम अंधभक्तों की तरह PIVOT POINTS को फॉलो किया। और यकीन मानिए, आपको विश्वास हो या ना हो, आप इस चीज़ को करके देखेंगे, अगर आप सिर्फ PIVOT POINT के भरोसे ट्रेड करो तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि आप 90% लोगों से, आप 90% लोगों से आगे निकल जाओगे। मतलब आप बहुत बड़ा प्रॉफिट अगर नहीं भी बना पाओ तो आप प्रॉफिटेबल रहोगे, इतना मैं आपसे वादा कर सकता हूं। और वीडियो के अंत तक आपको मैं एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बना सकता हूं अगर आप PIVOT POINTS पे भरोसा करते हो और आपके पास समय है वीडियो देखने का। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आप वीडियो लाइक कर लीजिए, आराम से एक कॉपी कलम लेकर बैठ जाएंगे, ज़्यादा बेटर रहेगा। बाकी आप बाद में भी ये वीडियो देख करके चीज़ों को समझ सकते हैं। सबसे पहले समझ लेते हैं ये PIVOT POINTS होते क्या हैं। तो चलिए उसके लिए हमने इन्वेस्टो, इन्वेस्टोपीडिया से एक आर्टिकल से ये फार्मूला आपके सामने रखा है, तो इन्वेस्टोपीडिया को पूरा साभार। अभी आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर मैं आपको एक एक चीज़ समझाऊंगा, चार्ट पे भी एक्सप्लेनेशन दूंगा, और जिस पैटर्न पे हम इंट्राडे ट्रेड करते हैं, अगर आपने उस पैटर्न पे इसको उपयोग किया खुद से स्टॉप लॉसेस और टारगेट्स ढूंढने के लिए, तो सोने पे सुहागा हो जाएगा। जैसा कि मैंने बताया कि मुझे एक लॉस मेकिंग ट्रेड, मतलब मैं एक लॉस बनाने वाला ट्रेडर था, ठीक है, और उसके बाद मुझे मिला क्या, मुझे मिला PIVOT POINT। अब PIVOT POINT मिलने का मतलब क्या है, मुझे जब PIVOT POINT मिला तो मुझे, मैं स-, हर कोई सर्च करता है कि क्या करें, कैसे ट्रेडर बन जाएं। तो मुझे जब ये चीज़ मिली तो मुझे, अ, शुरुआत में समझ में नहीं आ रहा था। मैं चार्ट वगैरह पे लगा कर देखा और फिर, अ, जैसे कि हमको टारगेट लगाने पे मैं उपयोग करता था, स्टॉप लॉस पे नहीं यूज करता था, लेकिन वहाँ पर मुझे दिक्कत हुई। लेकिन जब से मैंने स्टॉप लॉस को भी फोकस किया, टारगेट को भी फोकस किया, और तब उसके बाद इसकी परफॉर्मेंस गजब की इंप्रूव हुई। आपको मैं यही चीज़ कह सकता हूँ। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब एक्सप्लेनेशन शुरू करते हैं। ये पी का मतलब क्या है, पी एग्जैक्टली आपका पिवट लेवल होगा। ये आप कैसे निकालोगे, स्टॉक का हाई लो क्लोज अपॉन 3 करना होगा, आपके पास पिवट वैल्यू आ जाएगी। अब हाई लो क्लोज क्या होता है ये भी मैं आपको समझा देता हूँ, फिर बात करेंगे रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट की, ठीक है। चलिए हम एक स्टॉक ले लेते हैं रिलायंस। रिलायंस 5 मिनट की कैंडल लगी, हम इसको 1 डे की कैंडल कर देते हैं, ठीक है। हमने 1 डे की कैंडल कर दी। अब थोड़ा सा ये मोटा हो गया है, हम इसको थोड़ा सा स्किनी पतला बना देते हैं और उसके बाद हम ओपन हाई लो क्लोज की बात करेंगे। जैसे इस कैंडल पर हमने जब कर्सर लाया अपना, तो यहाँ पर हमारे सामने आप यहाँ पर डेटा देखिएगा, ओपन हाई लो क्लोज दिया हुआ है। यहाँ पर जब हम कर्सर रखेंगे हमारे सामने हो गया कि रिलायंस उन्नीस सौ साठ रुपये साठ पैसे पे ओपन हुआ, उन्नीस सौ तिहत्तर रुपये अस्सी पैसे का हाई बनाया। यहाँ पर आप देखिएगा डेटा उसके बाद उन्नीस सौ बीस रुपये पाँच पैसे का लो बनाया, उन्नीस सौ सैंतीस रुपये पैंतालीस पैसे का क्लोजिंग दिया। अब यही डेटा हमें काम आएगा पिवट को कैलकुलेट करने में। तो जब हम बात करेंगे PIVOT POINT कैलकुलेशन में तो हाई हाई की वैल्यू यहाँ पर रखेंगे, यानी कि हाई को, लो को, क्लोज को, इन तीनों को हम ऐड करेंगे, यानी कि प्लस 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 करेंगे, अपॉन थ्री करेंगे। उसके बाद हमें मिल जाएगा पिवट लेवल। अब पिवट पी हमको मिल गया, जैसे ही हमको पी मिला, पी मिलते ही P into two minus low जैसे करेंगे हमें रेजिस्टेंस वन मिल जाएगा, यानी कि स्टॉक यहाँ पर रुकेगा, उसके चांसेस बढ़ जाएंगे जब पिवट लेवल उसको सपोर्ट कर देगा। यानी कि अगर रिलायंस का हमने कोई वैल्यू निकाला, रिलायंस की वैल्यू हमने अगर पिवट लेवल से निकाली तो जो हमें रेजिस्टेंस वन मिलेगा, बहुत ज़्यादा चांसेस होंगे कि रिलायंस वहाँ पर रुकेगा। हम चार्ट पर भी इसको देखेंगे, रेजिस्टेंस टू भी मिलेगा। और ऐसे ही आप आगे चलकर आगे चलकर रेजिस्टेंस थ्री, रेजिस्टेंस फोर भी कैलकुलेट कर सकते हो, वो किसी और वीडियो में बताऊंगा। यहाँ सिर्फ support one, support two, resistance one, resistance two की बात होगी, जिसकी हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। ठीक, सपोर्ट वन, सपोर्ट टू। अब ये बहुत ध्यान से आप समझिएगा, जैसे कि हम जब भी इंट्राडे ट्रेड करते हैं आपको हम बताते हैं कि टारगेट हमारा जो होगा, टारगेट हमारा जो होगा वो दो दो पार्ट में डिवाइड होता है, लेकिन हम स्टॉप लॉस को दो पार्ट में डिवाइड नहीं करते। लेकिन पिवट क्या कहता है कि आप स्टॉप लॉसेस को भी दो बार में बुक कीजिए, मतलब कि अपना जो लॉस है उसको दो बार में बुक कीजिए, प्रॉफिट भी दो बार में बुक कीजिए। टारगेट वन पे निकलिए, फिर उसके बाद टारगेट टू पे निकलिए। जैसे कि आप सौ रुपये लगाए हो बाजार में, एक रुपये का फ़ायदा हो रहा है, पचास पैसे टारगेट वन पे बुक कीजिए और उसके बाद पचास पैसे टारगेट टू पे बुक कीजिए, जिससे आप मतलब एक बैलेंस हो जाएगा, आपका ओवरऑल एवरेज हो जाएगा। चलिए इसके इसकी वैल्यू मैंने आपको पहले ही बता दी है, PIVOT POINT होता है ये, फिर resistance one, resistance two, support one, support two, इसको ध्यान में रखिएगा। I hope मैंने आपको चीज़ें समझा दी। आप बिल्कुल इसी बेस पे कैलकुलेशन करके निकाल सकते हो किसी भी स्टॉक का मतलब अगले दिन का इंट्राडे लेवल। और ये बहुत ज़रूरी है आपके लिए समझना कि आप अगर एक स्टॉक का सिर्फ हाई लो क्लोज जानते हो, उसके बाद इस फार्मूला में फिट कीजिए, आप खुद से कैलकुलेट कर लोगे। जैसे कि हम चलते हैं, ज़रा सा फार्मूला यूज किया हमने, कोई भी स्टॉक है, चलिए हम मान लेते हैं कि कोई एक स्टॉक है पाँच सौ रुपये का, ठीक है। उसके बाद हाई सॉरी वो ओपन होता है, चलिए मान लेते हैं पाँच सौ रुपये पे स्टॉक है पाँच सौ का, पाँच सौ पे ओपन हुआ, हाई मारता है, चलिए मान लेते हैं दो परसेंट ऊपर गया, पाँच सौ दस रुपये का हाई मारता है, ठीक है, पाँच सौ दस रुपये कर लेते हैं, पाँच सौ दस रुपये का हाई मारता है। लो चलिए मान लेते हैं चार सौ पंचानवे का मारता है, ठीक है, चार सौ पंचानवे का एक परसेंट नीचे भी गया था, और क्लोजिंग मान लेते हैं पाँच सौ पाँच रुपये पे होती है, ठीक है। अभी आपके सामने डेटा क्या आ गया, यहाँ पर पिवट लेवल सारे आ गए। PIVOT POINT आपका क्या हो जाएगा, पाँच सौ दो रुपये पचास पैसे, पाँच सौ दो रुपये पचास पैसे अगले दिन का पिवट लेवल होगा, यानी कि ये भी अपने आप में एक अहम लेवल होता है। पहला रेजिस्टेंस कहाँ पर आएगा, पाँच सौ दस रुपये पे, दूसरा रेजिस्टेंस आएगा पाँच सौ सत्रह रुपये पे। ये लेवल कौन सा आ रहा है आपके सामने, जब स्टॉक में ऐसी वोलेटिलिटी होगी, ऐसे आप अगर देखते होगे तो कोई स्टॉक ऐसा तो चलेगा नहीं कि पाँच सौ पे खुले उसके बाद पाँच सौ दस जाए, यानी कि दो परसेंट ऊपर जाए, फिर एक परसेंट नीचे जाए, तीन परसेंट की वोलेटिलिटी वाले स्टॉक में आपको ऐसे ही लेवल्स मिलेंगे। अगर पाँच सौ दो रुपये पचास पैसे पे वो खुल रहा है तो पहला रेजिस्टेंस उसको पाँच सौ दस रुपये में मिलेगा, जो कि एक सवा परसेंट के आसपास का है।
ये चीज़ टोटली डिपेंड करेगी कि स्टॉक का बीटा कितना है, यानी कि स्टॉक में पिछले दिन वॉलेटिलिटी कितनी रही है, स्टॉक कितनी तेज़ी से ऊपर नीचे हुआ है। अभी जैसे कि ये स्टॉक सिर्फ एक ही परसेंट ऊपर नीचे हुआ होता, ये लेवल्स हमारे पास बहुत नज़दीक नज़दीक के आते, इतनी दूर का हमें लेवल नहीं मिलता। अब चलते हैं वापस अपने कैलकुलेशन पे। कैलकुलेशन हमने यहाँ पर करी हुई थी, यहाँ पर मैंने आपको फार्मूला दिखाया हुआ है, इसको नोट कर लीजिए। अब आपको मैं कुछ बातें बताना चाहता हूँ, फिर हम आगे बढ़ेंगे, बातें हम चार्ट पर बताएंगे। चार्ट पर देखिए, जब भी आप किसी भी TECHNICAL INDICATOR को यूज किया, किया करो या यूज करते हो, TECHNICAL INDICATOR को जब आप यूज करते हो तो आपको एक बात याद रखनी है, यही TECHNICAL INDICATORS आप जैसे लाखों लोगों के पास है, लाखों लोगों के पास है। इसका मतलब क्या है कि आपको अंधों की तरह इसको फॉलो नहीं करना है। लेकिन मैं आपसे ये भी बात कह रहा हूँ, शुरुआत में भी बोला, फिर से कह रहा हूँ कि मैंने इस इंडिकेटर को अंधों की तरह फॉलो किया, अंधों की तरह फॉलो किया और मैंने बोला कि अगर ये है इंडिकेटर और सब इसकी इतनी तारीफ़ करते हैं, बहुत बड़े-बड़े लोग इसकी तारीफ़ करते हैं, तो मैंने भी सोचा कि क्यों ना हम इसको ट्राई करें। और आपसे भी मैं एक चीज़ कहता हूँ कि आप इस बाज़ार में सौ रुपये लेकर आए हो, उसको थोड़ा सा एक बार साइड में रखिए, अपने पोर्टफोलियो का पाँच परसेंट या दस परसेंट लीजिए, उस पे आप, उस पे आप PIVOT POINTS पे केवल ट्रेड करना चालू कीजिए, PIVOT POINTS पे केवल ट्रेड कीजिए। आपको अगर कहीं से पैटर्न मिल जाता है, कोई आप पैटर्न खुद से बनाए हो या आप हमारे पैटर्न को भी फॉलो कर सकते हो, उसके लिए इंट्राडे वाली वीडियो देख लीजिए, आपको बातें समझ में आएंगी। अगर आप उस पैटर्न पे लगाते हो वेल एंड गुड, अगर नहीं भी लगाते तो आप सिर्फ देखिए, आप एक स्टॉक चूज कीजिए, उसके बाद PIVOT POINTS के लेवल को कैलकुलेट कीजिए, या फिर अभी इंडिकेटर के, इंडिकेटर की भी मदद से आपको दिखा दूंगा कैसे आप उसको निकाल सकते हो। और उसके बाद आपको क्या करना है, उस पर सिर्फ और सिंपली ट्रेड करना है। अभी आपके सामने क्या बात आएगी, आपके स्टॉप लॉसेस भी हिट होंगे, आपके टारगेट भी हिट होंगे। और अगर आप रूल पे स्टिक करते हो, जैसे कि मैं किया, अगर मैं या PIVOT POINT से प्रॉफिटेबल बन पाया विदाउट एनी, मतलब कुछ ज़्यादा मैंने सीखा नहीं था ट्रेडिंग में, मैंने शुरुआत में बहुत गलतियां की, लेकिन उसके बाद जब जो मेरी सबसे पहली, मतलब वही चीज़ ना, मैं आपको बार-बार ये बातें क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि मुझे ट्रस्ट है और मैंने इस चीज़ को पीछे बैक टेस्ट किया हुआ है, बहुत बार मैंने इस पे, अ, मतलब अपनी महारत हासिल करने की कोशिश भी की है और चीज़ों को भी समझने की कोशिश की है। इसीलिए मैं हमेशा आपसे जब भी इंट्राडे ट्रेड करने की बात करता हूँ, मैं बोलता हूँ आप, आप अपने बीटा पे स्टॉप लॉस कैलकुलेट किया कीजिए, मतलब आप, आपके स्टॉक का बीटा कैसे है वैसे ही आपको स्टॉप लॉस कैलकुलेट करना चाहिए, क्योंकि PIVOT POINT भी उसका बहुत ख्याल रखता है। अभी आगे बढ़ते हैं, मैंने आपको चीज़ें बता दी, अब कुछ और बातें आपसे करता हूँ। मैंने कहा आपको अंधों की तरह पहली बात फॉलो नहीं करना है, अपना दिमाग लगाना है। लेकिन अगर आप अंधों की तरह फॉलो भी करना चाहते हो, फिर भी मैं आपको कहता हूँ PIVOT POINT एक ऐसा इंडिकेटर है जो आपको इस बाजार में बड़ा नुकसान नहीं देगा। यकीन मानिए, आपको कॉस्ट टू कॉस्ट रखेगा अगर आप बिल्कुल दिमाग नहीं लगाते हो। और अगर बाजार जिस हिसाब से PIVOT POINT चलाना चाहता है उस हिसाब से चलती है बाजार, तो आप हफ्ते का, हफ्ते का अगर आप मतलब डेली दो ट्रेड ले रहे हो तो मैं इतना कह सकता हूँ कि आप वन परसेंट इनकम बड़े आराम से हफ्ते की निकालोगे, जो कि महीने की चार परसेंट होती है, और ये हमारे टारगेट से दुगनी इनकम है। तब जब आप बिल्कुल इसको अंधों की तरह फॉलो करोगे। और अगर आपने अपनी लॉजिक लगाई, लगानी चालू करी, आप अपने अपना दिमाग लगाया, तो आप इससे बेटर ट्रेड कर पाओगे PIVOT, PIVOT POINT से। अब ये चीज़ें आपके लिए बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हर एक ब्रोकर अवेलेबल कराता है। कैसे आप जब इंडिकेटर्स में जाओगे तो आपको एक मिलता है इंडिकेटर PIVOT POINTS का, ठीक है। चलिए हम इंडिकेटर लगा लेते हैं PIVOT POINTS, फिर आपको समझाने की कोशिश करेंगे। PIVOT POINT आप चुपचाप सर्च कीजिए, जो भी आपका ब्रोकर है, आप स्टॉक्स ज़ेरोधा, ये हमारे पार्टनर भी हैं, आ, आ, आप दे, देख सकते हो, एंजल ब्रोकिंग भी पार्टनर है, हर कोई ये देता है। आप जो भी ब्रोकर यूज करते होगे आपको वो PIVOT POINTS देते ही हैं। अभी आपने PIVOT POINT पे ओके किया, उसके बाद इसको कैंसिल कर दीजिए, आपके सामने ढेर सारे लेवल्स आ गए। अभी आपको क्या करना है, इसको इंट्राडे की कैंडल बना देनी है, क्योंकि ये लेवल्स जो है वो इंट्राडे के लिए होते हैं। और मैं आपको यही चीज़ समझा रहा हूँ, रिलायंस पे हम कैलकुलेशन करेंगे कि रिलायंस कैसे चला, ठीक। अभी हम चार्ट को थोड़ा सा मोटा कर रहे हैं और आते हैं वापस। देख लीजिए पंद्रह तारीख को रिलायंस खुलता है यहाँ पर, उसके बाद हमारे सामने लेवल्स क्या आते हैं। मैंने आपको लेवल्स कैलकुलेट कर, करना भी सिखाया, आप खुद से कर सकते हो या फिर आप सिंपली अपने ब्रोकर को बोलिए भैया हमें हमारे लेवल्स कैलकुलेट करके दीजिए PIVOT POINTS वाले, और आपको सिर्फ इस पर ट्रेड करना है। अभी आपके सामने क्या चारे बचे, रिलायंस खुलता है, पहली ग्रीन कैंडल बनाता है, आपको रेजिस्टेंस यहाँ पर दिखता है, यानी कि आपको यहाँ पर बाई तो करना नहीं था, ठीक, बाई नहीं करना था। दूसरी चीज़ आप यहाँ पर क्या कर सकते थे, सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट की पहली कैंडल पे मैं ये बात बता रहा हूँ, आप यहाँ पर क्या कर सकते थे, सेल कर सकते थे। और एक चीज़ मैं आपको आगे बढ़ने से पहले ये भी बता दूँ, मैंने ये स्टॉक बिल्कुल रैंडमली सेलेक्ट किया है, मैंने जानबूझकर रिलायंस को नहीं सेलेक्ट किया। मैं एक दो और स्टॉक्स आपको, आपको लेकर दिखा दूंगा, और आपसे भी मैं यही गुजारिश करूँगा कि ऐसे ही आप स्टॉक्स ढूंढिए और ख़ुद से कैलकुलेशन कीजिए। आपको मतलब च-, आपको ऐसा लगेगा ये तो चमत्कार है, ये तो मतलब होता है ना कि लाइव मार्केट के दौरान थोड़ा सा हम प्रेशर को हैंडल नहीं कर पाते, लेकिन अगर आप इस पे अंधों की तरह भी भरोसा करके ट्रेड करते हो तो आप प्रॉफिटेबल हो जाओगे। बस आपके पास सीखने की ललक होनी चाहिए। जैसे कि रिलायंस पहली पाँच मिनट की कैंडल ग्रीन बनाता है, उसके बाद भी आपको बाई क्यों नहीं करना था, क्योंकि वहाँ पर हमारे सामने रेजिस्टेंस अवेलेबल था। अभी आपके सामने दूसरा चारा क्या था, आप शॉर्ट कर सकते थे, बिल्कुल आप शॉर्ट कर सकते थे, यहाँ पर कोई दूसरा चारा आपके पास नहीं था। PIVOT POINT आपको क्या कह रहा है, आप शॉर्ट कर दीजिए, अगर आपके पास जिगरा है शॉर्ट कर दीजिए। स्टॉप लॉस कहाँ लगाना है, बीटा के हिसाब से आपको स्टॉक का बीटा ढूंढना है। और मैं आपसे कहता हूँ अगर आपका टारगेट 0.5% का है, स्टॉप लॉस 0.3% का होना चाहिए, और इसी हिसाब से आपको वैल्यू पे फोकस करना चाहिए। मतलब जो रिस्क रिवार्ड हो वो वन इस टू टू का हो, वो परफेक्ट रहेगा। खैर हम आगे बढ़ते हैं। रिलायंस में हमको PIVOT POINTS यहाँ पर क्या बोला, ऊपर रेजिस्टेंस है, यहाँ पर बाई मत कीजिएगा पहली कैंडल पे। दूसरी कैंडल रेड भी बन गई, और उसका मतलब क्या था, हम अगर शॉर्ट करते कोई दिक्कत थी नहीं, ऊपर के लेवल पे रेजिस्टेंस है। अभी हमको टारगेट कितना लगाना है, याद रखिएगा ये लेवल 1965 का था और 0.25% के आसपास का हमको यहाँ पर टारगेट भी मिल जाता अगर हम यहाँ पर डायरेक्टली शॉर्ट कर दिए होते, और अगर हम हायर लेवल पे शॉर्ट किए होते इस रेजिस्टेंस को समझ करके तो उन्नीस सौ पचहत्तर रुपये का स्टॉप लॉस लगाते और उन्नीस सौ, उन्नीस सौ पचहत्तर पे स्टॉप लॉस लगाते, 1970 पे हम शॉर्ट करते। मैं एक लेवल बता रहा हूँ, और अगर हम टारगेट लगाते तो उन्नीस सौ पैंसठ रुपये का लगा लेते या उन्नीस सौ साठ रुपये का लगा लेते, यही कुछ ऐसा ही करते। बाकी आप अपने हिसाब से टारगेट एंड स्टॉप लॉस को डिफाइन करोगे, आपका पेट कितना बड़ा है, आप कितना बड़ा टारगेट लेना चाहते हो। मैं आपको सिम-, सिंपली चीज़ें समझा रहा हूँ। ये था रेजिस्टेंस, उसके बाद हमें क्या मिला, पिवट लेवल। पिवट लेवल भी सपोर्ट का भी काम करता है और रेजिस्टेंस का भी काम करता है, ये बात आपको बहुत ध्यान में रखनी है।
ध्यान में आपको क्या रखना है, पिवट लेवल भी जो होता है, अगर ऊपर से स्टॉक गिर रहा है तो पिवट लेवल उसके लिए क्या बन जाएगा, सपोर्ट बन जाएगा। नीचे से ऊपर जा रहा है तो वही लेवल उसके लिए रेजिस्टेंस बन जाएगा। अभी PIVOT POINT पे आया, ये आपके लिए सपोर्ट था, यानी कि आपको प्रॉफिट बुक यहाँ पर करना था, शॉर्ट आपको यहाँ पर करना था, प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पर करनी थी। उसके बाद क्या यहाँ पर आप बाई भी कर सकते थे? जी हाँ, नीचे का छोटा सा स्टॉप लॉस लगाते, आपका जितना भी बड़ा पेट होता, आप जितना ऊपर लेना चाहते थे आप यहाँ पर बाई कर लेते, क्योंकि आपको पता था यहाँ पर सपोर्ट अवेलेबल है। अगर तोड़ देता है, देखो यहाँ पर एक और चीज़ अच्छी हमारी मदद करेगी, good quality stock. Good quality stocks जो हैं वो PIVOT POINTS को बहुत बड़ा सम्मान देते हैं। अभी समझिए, पिवट लेवल पे हमें सपोर्ट मिला, हम बाई कर सकते थे, हमें टारगेट मिलता आराम से। फिर यहाँ पर हम शॉर्ट कर सकते थे, फिर हमें टारगेट मिलता, कोई दिक्कत नहीं। फिर हम यहाँ पर बाई कर सकते थे, कर सकते थे ना, क्योंकि हमारे पास सपोर्ट अवेलेबल था। बाई करते हमें टारगेट नहीं मिलता, ठीक है। चलिए हम मान लेते हैं हमारा टारगेट यहाँ था, नहीं मिलता। उसके बाद हमारा स्टॉप लॉस आकर यहाँ पर हिट हो जाता। अब समझिए हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ, स्टॉक कितना नीचे गिर गया। दूसरी चीज़, अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, हमारा स्टॉप लॉस यहाँ पर हिट होता, कितने टारगेट हमको दिया, एक टारगेट, दो टारगेट, फिर यहाँ पर भी शॉर्ट करते तीन टारगेट, तीन टारगेट दिया, एक स्टॉप लॉस दिया, क्योंकि ऊपर भी गया था, हम चाहते तो हमें मौका भी दे रहा था कि ये अपने रेजिस्टेंस लेवल से पहले ही रेजिस्टेंस फेस कर रहा है, हमें एग्जिट करने का पूरा का पूरा इसने मौका दिया, उसके बाद ये गिरा है, ठीक। अब देखिए ये जो पिवट लेवल था इसको बड़े धड़ल्ले से इसने तोड़ दिया। इसका मतलब क्या है, इंडिकेशन है कि यहाँ पर अब हमको बाइंग साइड तो होना नहीं है, यहाँ पर हमको बाई तो करना नहीं है। बाई कब करना है, जब हमको दिखाई दे सपोर्ट, इसको इसने तोड़ दिया तो पहला सपोर्ट यहाँ पर हमारे पास अवेलेबल था। और यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहूँगा, इस लेवल को कितने तगड़े से इस कैंडल ने सम्मान दिया। यहीं से एक ग्रीन कैंडल बनी और यहाँ पर दो तीन कैंडल गुजारा, और उस केस में जब बाजार में क्रैश टाइप की सिचुएशन थी, बाजार में अचानक से सत्तर अस्सी पॉइंट की गिरावट आ चुकी थी। उसके बाद देखिए सपोर्ट वन टूट गया, फिर सपोर्ट टू पे जाके इसने सपोर्ट लिया और थोड़ा सा मैं और इसको नीचे करूँगा, सपोर्ट थ्री हमारे पास अवेलेबल था कहाँ पर, उन्नीस सौ सोलह सत्रह रुपये के आसपास, ठीक। तो अगर आपको लग रहा था कि ये स्टॉक गिरने लगा है, अपने पिवट लेवल को तोड़ दिया, आप यहाँ पर शॉर्ट भी कर सकते थे, आपके टारगेट यहाँ पर भी आ जाते। फिर आपको लगा कि ये लेवल भी तोड़ दिया था, आप फिर से शॉर्ट करते, आपका टारगेट यहाँ भी आ जाता। अभी आपके सामने सपोर्ट भी अवेलेबल था। देखो इसका जो अपोजिट डायरेक्शन, इसकी जो अपोजिट डायरेक्शन है कि हम जहाँ शॉर्ट करते हैं वहाँ पर बाई क्यों नहीं करते, तो आपको पता है कि जब भी कोई लेवल ऊपर की तरफ टूट रहा है, जैसे कि ये रेजिस्टेंस अगर तोड़ करके यहाँ पर कोई क्लोजिंग दे दे, तो आपको यहाँ पर बाई इनिशिएट करना है अगले रेजिस्टेंस लेवल तक के लिए। और यही चीज़ आपको फोकस करनी है। जो हमारा पैटर्न है उसको, उस पर भी मैं एक अभी आपको एक एग्जाम्पल ले लूँगा, जो पिछले दिन हमने ट्रेड दिया हुआ था, उसी एग्जाम्पल पे मैं फोकस करा के आपको ट्रेड बताऊंगा कैसे किया जाता है। आप यहाँ पर बात सीख लिए कि पिवट लेवल या सपोर्ट लेवल, देखो ये जो लाइंस बनी हुई हैं, ये जो पिवट लेवल्स बने हुए हैं, जैसे कि हो सकता है आर टू की जगह आर वन भी लिखा, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये आर वन है कि are to है, आर फाइव है, आर सेवन है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये पिवट है कि एस वन है। आपको ये लेवल पे फोकस करना है। आपको ये देखना है कि ये लेवल जो है ये इंपॉर्टेंट लेवल है, यानी कि ये जो ये जो वैल्यू है, जैसे कि यहाँ पर ये वैल्यू कितने की थी, उन्नीस सौ पचपन छप्पन रुपए की वैल्यू बहुत बड़े मायने रखती है। इसके थोड़ा सा नीचे, इसके थोड़ा सा ऊपर स्टॉक जो है वो रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट को सम्मान देने वाला है, यानी कि वहाँ पर फेस करेगा। आपको ये बात ध्यान में रखनी है। ये वैल्यूज़ क्या लिखी हुई है, R one, R two, R three, S one, S two, S three, P one या पी जो लिखा हुआ है, आपको उस पर बिल्कुल फोकस नहीं करना है। एक बार के लिए आप उसको इग्नोर भी कर दोगे कोई बात नहीं, लेकिन इन लाइंस पे आपको फोकस करना है कि हमको इन लाइंस के इन लाइंस पे अगर आकर स्टॉक सपोर्ट ले रहा है तो हम बाई कर लेंगे, और हमें स्टॉप लॉस किस हिसाब से लगाना है, स्टॉक के बीटा के हिसाब से लगाना है, उस पर भी मैं एक वीडियो बनाऊंगा। आई होप आप चीज़ों को समझ गए होंगे। रिलायंस में एक और स्टॉक का एग्जांपल हम ले लेते हैं, कोई एक बढ़िया स्टॉक लेते हैं। चलिए आप लोगों की पसंद का स्टॉक हम चूज़ कर लेते हैं, आईटीसी। ठीक, हमारे सामने आईटीसी आ गया। मैं स्टॉक सारे रैंडमली सेलेक्ट कर रहा हूं, आपसे भी मैं यही रिक्वेस्ट करूंगा आप खुद से भी स्टॉक सेलेक्ट कीजिएगा और उसको उस, उस स्टॉक पे इस मतलब जो मैं आपको समझा रहा हूँ इसको बैक टेस्ट कीजिएगा। अगर आपको लगता है कि ये ट्रेड सच में हमें प्रॉफिटेबल बना सकता है इस तरीके से ट्रेड करना, तो बहुत अच्छी बात है, आप आगे बढ़िएगा। इंडिकेटर में हमको क्या यूज करना है, आप सब होशियार हो, बता दीजिए, PIVOT POINTS यूज करना है। ओके करते हैं, हमने ओके कर लिया। हम आ जाते हैं यहाँ पर, थोड़ा सा इसको बड़ा करेंगे, नीचे आ जाते हैं। ये पाँच मिनट की कैंडल हमने लगाई हुई है और आपको मैं दिखाना चाहूँगा यहाँ पर आईटीसी के स्टॉक में भी अभी आप देखोगे आईटीसी का स्टॉक हमारे सामने खुलता है, उसके बाद गिरावट होती है। ठीक, बहुत ध्यान से समझिएगा, बीचों बीच खुलता है तो यहाँ पर हमें कोई चीज़ डायरेक्शन नहीं मिल रही थी, उसके बाद एक कैंडल गिरती है। हमें अगली कोई ऐसी कैंडल ग्रीन नहीं दिखाई देती है जिससे हमें लगे कि यहाँ पर हमें बाइंग इनिशिएट करना चाहिए, यानी कि हम यहाँ पर बिल्कुल बाइंग इग्नोर कर सकते थे क्योंकि यहाँ पर बड़ा सम्मान इसको मिल नहीं रहा था इस लेवल को। फिर स्टॉक गिरने लगता है। हमको पता है कि हम यहाँ पर बाई कर सकते हैं क्योंकि ये नीचे से सपोर्ट पे बढ़िया कैंडल बनी है, सपोर्ट पाया है। ये कैंडल्स कितनी बुलिश होती हैं आप सबको पता होगा, जो भी लोग थोड़ा सा भी बैक टेस्ट किए होंगे डेटा को या थोड़ा सा कैंडल को समझते होंगे उनको पता है ये कैंडल बुलिश है। दूसरी चीज़, बहुत जगह सही जगह सपोर्ट लेकर ये ऊपर जा रही है, तो यहाँ पर हम एक बार के लिए बाइंग इनिशिएट कर सकते थे, हम अपना टारगेट यहाँ कहीं का लगा सकते थे। यहाँ पर देखिएगा, आपको ध्यान ये देना है कि छोटे टारगेट और छोटे स्टॉप लॉस पे अगर आप खेलोगे कहाँ पर PIVOT POINTS पे, तो आपको बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि ये प्रॉफिटेबल बना कर रखेगा, कोई इशू आएगा नहीं। अगर कोई दिक्कत आती है तो आप पूछिएगा, और आपकी अगर कोई भी STRATEGY है उसके साथ PIVOT POINTS को आप मिक्स कर दीजिए, आप एक बेटर ट्रेडर बन के रहोगे। मैं आपसे ये वादा कर सकता हूँ। बीच-बीच में बोलना पड़ रहा है इसलिए क्योंकि आप सबका कॉन्फिडेंस बरकरार रहे। थोड़ा बहुत मजाक भी कर लेते हैं, अभी थोड़ा करेंगे, आप लोग, अ, मतलब सीरियस हो गए होंगे। अभी देखते हैं, हमने यहाँ पर बाइंग किया, आगे हमको यहाँ पर प्रॉफिट बुक करना था और कितना बढ़िया निर्णय साबित होता। प्रॉफिट बुक करना था, हम फ्रेश शॉर्ट पोजीशन भी ले सकते थे। कहाँ पर, इस वाली कैंडल पे हमको दिखाई दिया कि यहाँ पर ये रेजिस्टेंस फेस कर रहा है, ऊपर से नीचे भी आया है। हम यहाँ पर शॉर्ट करते, थोड़ा समय बिताता, उसके बाद हमें टारगेट दे देता जो कि हमारा एस वन पे अवेलेबल था। फिर से हम यहाँ पर बाइंग इनिशिएट कर सकते थे, हम यहाँ पर प्रॉफिट बुक कर सकते थे और इस कैंडल पे हम फिर से बाइंग कर लेते क्योंकि ये बढ़िया रेजिस्टेंस जो है वो तोड़ दिया था। मैंने आपसे पहले ही बोला कि इन इस लेवल को आप ध्यान में न रखिए कि एस वन एस टू है कि आर वन आर टू है, उस पर फोकस ही मत कीजिए। ये लेवल तोड़ा, हम यहाँ पर बाइंग इनिशिएट करेंगे, फिर यहाँ पर प्रॉफिट, प्रॉफिट बुक करेंगे। ये लेवल तोड़ा, इस कैंडल पे हम फिर से बाइंग करेंगे, फिर से हम ऊपर के लेवल पे देखेंगे हमारा टारगेट नहीं आया, ठीक। चलिए काफ़ी समय इसने बिताया, ऊपर के लेवल पे ये गया ही नहीं, फिर से नीचे आया। यहाँ पर हमें क्या करना था, हमें चलिए एक मिनट थोड़ी सी सफाई कर लेते हैं। देखिए गंदगी, स्वच्छ भारत अभियान चल रहा है तो थोड़ा सा सफाई का ध्यान रखना चाहिए, और मैंने सफाई की है उसके लिए आप वीडियो लाइक कर दीजिए। यहाँ तक आए हो, अगर आपने यहाँ तक आकर वीडियो लाइक नहीं की तो पता है क्या होगा, तो औरों से आपका एक स्टॉप लॉस ज़्यादा हिट हो जाएगा, पता नहीं क्यों लेकिन हो जाएगा ऐसे। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपको क्या करना था, यहाँ पर सपोर्ट था, अवेलेबल था, तो हो सकता है कि आपने अगर इन कैंडल्स पे बाई किया हो तो आपके, आपका इसके नीचे जस्ट नीचे स्टॉप लॉस हो जो कि हिट हो गया होगा। चलिए स्टॉप लॉस तो हिट हो गया, लेकिन आप इस कैंडल के नीचे ये जो कैंडल बनी यहाँ पर भी शॉर्ट कर सकते थे और आपका टारगेट आ जाता जो कि यहाँ पर था। फिर से आप इस कैंडल पे बाई कर सकते थे जो यहाँ पर है, ये कैंडल आपको बाइंग का इंडिकेशन दे रही थी, आपको सारे टारगेट फिर से मिल जाते। मिलते कि नहीं मिलते आप खुद बताइएगा। अभी आपको एक चीज़ यहाँ पर जो भी मैं दिखा रहा हूँ दिखाई दे रही होगी कि इस लाइन का एग्जैक्टली सम्मान कोई भी स्टॉक नहीं करेगा, थोड़ा ऊपर थोड़ा नीचे करेगा। कोई सॉफ्टवेयर आगे पीछे कैलकुलेट कर सकता है, कोई बीटा थोड़ा इधर उधर कैलकुलेट कर लेता है तो भी हो जाता है। तो यहाँ पर आपको मैं एक दिमाग दे रहा हूँ, आपको मैं बहुत पहले बात करता था स्मार्ट स्टॉप लॉस की। स्मार्ट स्टॉप लॉस क्या होता है, जैसे कि कोई स्टॉक सौ रुपये पर ट्रेड कर रहा है, चलिए मान लेते हैं पंद्रह सौ पे ट्रेड कर रहा है, क्योंकि वो बहुत छोटी वैल्यू हो गई तो थोड़ा स्टॉप लॉसेस समझ में नहीं आएंगे आपको, पॉइंट में चला जाएगा। यहाँ पर हम पंद्रह सौ पे कोई स्टॉक ट्रेड कर रहा है, ठीक। अभी वो रेजिस्टेंस चलिए मान लेते हैं उसका पंद्रह सौ बीस रुपये पे है, ठीक। रेजिस्टेंस का मतलब यहाँ पर स्टॉक रुकेगा, लेकिन पंद्रह सौ बीस पे आपको अगर स्टॉप लॉस लगाना है, ठीक, अगर आपको स्टॉप लॉस मतलब आपने शॉर्ट किया और पंद्रह सौ बीस पे आपको स्टॉप लॉस लगाना है तो आप वहाँ पर मत लगाइए। क्यों नहीं लगाइए? क्योंकि, क्योंकि वो पहला तो साइकोलॉजिकल लेवल है, ठीक है, दूसरी चीज़ वही एग्जैक्टली रेजिस्टेंस है, तो आपको वहाँ से 0.25% ऊपर नीचे आपको स्टॉप लॉसेस ढूंढने चाहिए। तो यानी कि आप 1522, 1523 के आसपास स्टॉप लॉसेस लगा लोगे, ये आपके लिए स्मार्ट स्टॉप लॉस हो जाएगा। और यही चीज़ आपको किसी भी pivot, pivot point trade में करनी है। I hope मैं आपको बहुत सारी चीज़ें सिखा पाया हूँ। एक और स्टॉक ले लेता हूँ जिससे कि आप चीज़ों को और बेटर समझ पाओ। जो हमने पिछले दिन अपने पैटर्न पे आपको ट्रेड दिया था जुबिलियन फूड, हमने बहुत ही बढ़िया यहाँ पर ट्रेड किया हुआ है। आपको समझाऊंगा कैसे, इंट्राडे वाली वीडियो आएगी उसमें मैं आपको समझाऊंगा कि हमने जुबिलियन फूड में कैसे ट्रेड किया। बाकी आपके सामने मैं जो डेटा शेयर कर रहा हूँ इसमें हमारे सिग्नल ने, जो हमारी पैटर्न वाली वीडियो है उसके साथ अगर आप PIVOT POINTS को इंक्लूड कर लेते हो तो समझ लीजिए आप सोने पे सुहागा काम कर रहे हो। आप एक ट्रेडर तो बनोगे, आप एक कॉन्फिडेंस वाले ट्रेडर बन जाओगे कि हाँ चलो मुझे पता है मैं क्या कर रहा हूँ, मुझे पता है मैं कितना लॉस लूँगा, मुझे पता है मैं कितने प्रॉफिट के लिए खेल रहा हूँ, आपको सब पता होगा। जैसे कि हमें यहाँ पर जैसे ही सिग्नल मिला, ठीक है, हमें जैसे ही सिग्नल मिला, हम थोड़ा सा PIVOT POINTS भी इंक्लूड कर लेते हैं जिससे कि हम सिग्नल भी समझ लें, और जिन लोगों ने सिग्नल वाली वीडियो देखी होगी वो बातें अच्छे से समझ पाएंगे, आप भी उसके लिए अप्लाई कर सकते हो। चलिए हम थोड़ा सा यहाँ PIVOT POINTS को ला देते हैं। PIVOT POINTS में हमने कैलकुलेट किया, ओके, हमारे सामने PIVOT POINTS आ गए, ठीक। अभी देखिए हुआ क्या, पहले, पहली कैंडल के बाद ही जो दूसरी कैंडल बनी, हमको इंडिकेशन क्या दे दी कि हमको यहाँ पर शॉर्ट करना है, शॉर्ट जाना है। दूसरी कैंडल ने ही हमको बता दिया PIVOT POINTS के हिसाब से कि पिवट लेवल टूट चुका है, इसको आप शॉर्ट कर दीजिए, अब जाकर ये सपोर्ट वन पे ही रुकने वाला है। इसका मतलब इस कैंडल के बाद भी अगर हम शॉर्ट करते, यानी कि अगर हम सत्ताईस सौ मान लेते हैं सत्ताईस सौ सत्तर पे शॉर्ट करते, तो हमें जो पहला लेवल मिलता वो क्या मिलता, यहाँ का मिलता, जो कि सत्ताईस सौ पैंतीस रुपये का है। आप देखकर दंग रह जाएंगे कितना बढ़िया हमको डेटा ये दिया था। यहाँ पर हमारा सिग्नल भी एक बार के लिए शर्मा जाए, जो हमने आपको सिग्नल बताया है वो भी एक बार के लिए शर्मा जाए, क्योंकि इसने आपको दूसरी कैंडल पे ही बोला भैया शॉर्ट कर दो, क्योंकि आपके सामने क्या ऑप्शन है, आपके सामने है ऑप्शन शॉर्ट करने का। अभी हम शॉर्ट करते हमें बढ़िया टारगेट दे देता, हमको यहाँ पर प्रॉफिट बुक करना था। और यकीन मानिए ये, ये जैसे ही सपोर्ट वन को टच किया, ग्रीन कैंडल्स बनी ना, उसके बाद ये वाली जो कैंडल बनी है इस पर आप फोकस कीजिएगा, इसने हमको क्या इंडिकेशन दिया, फिर से शॉर्ट करिए, फिर से शॉर्ट करिए आप एक बार के लिए। हमने यहाँ पर शॉर्ट किया, काफ़ी समय बिताया, उसके बाद पता है हमें हमारा स्टॉप लॉस यहाँ कहीं हो रहा होगा, आकर हिट कर दिया इसने। लेकिन एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, यहाँ पर स्मार्ट स्टॉप लॉस किस तरीके से काम कर रहा है उस पर थोड़ा सा फोकस कीजिएगा। मैं लेवल्स भी आपको दिखा देता हूँ। ये लेवल कितने का था, सत्ताईस सौ इकतीस, और ये लेवल कितने का था, सत्ताईस सौ चालीस। आठ नौ रुपये का मोमेंटम एक तीन हज़ार के स्टॉक के लिए बहुत छोटी बातें होती हैं, इसीलिए मैं आपको कहता हूँ स्मार्ट स्टॉप लॉस ढूंढना है। और स्मार्ट स्टॉप लॉस किस तरीके का क्लोजिंग बेसिस पे बहुत लोग ढूंढते हैं, तो अगर आप क्लोजिंग बेसिस पे यहाँ पर सत्ताईस सौ चालीस का स्टॉप लॉस लगाए होते आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता और आपकी आप ही की तरफ ये स्टॉक जाता, या फिर कम से कम आपका स्टॉप, स्टॉप लॉस ना हिट करता। चलिए अभी लेवल पर वापस आते हैं, मैं आपको लेवल समझाता हूँ। ये जो लेवल था सपोर्ट वन वाला, देखिए वहीं पर जाकर ये स्टॉक समय बिताया है, फिर वहीं से गिरा है। ठीक, हमको यहाँ पर फिर से इंडिकेशन मिला, सेट सेल कर दीजिए। सत्ताईस सौ उनतीस रुपये अट्ठाईस रुपये पे हमको सिग्नल मिलता है और ये स्टॉक गिरता है सत्ताईस सौ रुपये तक, सत्ताईस सौ रुपये तक गिरता है। अब पच्चीस छब्बीस रुपये दे दिला दे रहा है अगर आपको PIVOT POINTS, और क्या लोगे भैया। अभी यहाँ अभी समझिएगा बात को, हमको यहाँ पर सेल, सेल सिग्नल मिला, हमने शॉर्ट किया, हमें टारगेट्स भी मिल जाते, लेकिन जो हमको यहाँ पर दूसरी कैंडल पे सिग्नल मिला या फिर हमें यहाँ पर प्रॉफिट बुक करने का सिग्नल मिला, कितना बढ़िया सिग्नल था, हमने यहाँ पर बढ़िया आराम से अपॉर्चुनिटी पाई प्रॉफिट बुक करने की भी। इस कैंडल पे भी हम अगर शॉर्ट करते फिर से हमें सारे टारगेट देता। तो यही खूबी है PIVOT POINTS की। I hope मैं आपको समझा पाया हूँ। यहाँ पर हमारे पैटर्न ने जो हमको सिग्नल दिया उस पर हमने ट्रेड किया, बहुत बढ़िया ट्रेड हमको टारगेट मिला था। अभी जाते जाते कुछ पॉइंट्स हो सकता है मैं मिस कर गया हूँ, लेकिन मैं आपसे यही चाहता हूँ कि आप इस वीडियो को दो तीन बार देखिएगा अगर कोई चीज़ ना समझ में आई हो। और जिस भी स्टॉक में आपने आज ट्रेड किया या फिर अगले दिन आपने ट्रेड किया है उस पर थोड़ा सा बैक टेस्ट कीजिएगा कि अगर मैं इसकी STRATEGY लगाता तो किस तरीके से अपने स्टॉप लॉसेस को कंट्रोल करता, अपने टारगेट्स को कंट्रोल करता, उसी हिसाब से आप आगे बढ़िएगा। आपको कैसी लगी वीडियो बताइएगा। ये वीडियो लंबी हो गई, लेकिन मुझे आशा है कि आपने इस वीडियो से बहुत कुछ सीखा होगा। फार्मूला बहुत ध्यान से इसको नोट कर लीजिए किसी कॉपी में और इसको खुद से कैलकुलेट करने की भी कोशिश कीजिएगा, जिससे कि आप जब ट्रेड करते रहो, जैसे कि अब जब भी मैं अ, किसी भी स्टॉक की कैंडल देखता हूँ, आपको लगेगा मैं फालतू बातें कर रहा हूँ, लेकिन अ, बहुत ध्यान से समझिएगा। जैसे कि मैंने रिलायंस की कैंडल देखी, ठीक है, मैंने पिछले दिन की कैंडल अगर रिलायंस की देखी है, ठीक, मैं कुछ थोड़ा सा प्रीवियस डेटा भी ले लेता हूँ, ऑप्शन डेटा भी ले लेता हूँ जब मैं पर्सनली कुछ ट्रेड करता हूँ। जैसे कि एक स्टॉक मैंने, मैं यहाँ पर डाल देता हूँ बहुत रिसेंट टाइम में, कोटक महिंद्रा बैंक। आपको अगर पता हो, आप मेरी इंट्राडे वाली वीडियो देख रहे हो, तो मैं इसमें छः सात दिन से लगातार बियरिश हूँ और 2000 के लेवल के बाद ही मैंने कहा था मैं इस स्टॉक को शॉर्ट कर रहा हूँ और आपके सामने मैंने इसको दो तीन दिन शॉर्ट करवाया, बढ़िया हमने प्रॉफिट भी बनाया है। मेरी पोजीशन एफ में है, ठीक, एफ में थी और बहुत बढ़िया लेवल 1900 के आसपास हमने प्रॉफिट बुक भी किया है, आपको मैंने वीडियो बनाकर भी बताया था। समझिएगा यहाँ पर ये डेटा कैसे बनता है, PIVOT POINTS के हिसाब से बहुत सारे लेवल्स आ जाते हैं ऑप्शन डेटा के हिसाब से, और ये भी स्टॉक बहुत बढ़िया PIVOT POINTS को सम्मान देता है। आप जरा सा बैक टेस्ट कीजिएगा। ये स्टॉक बता रहा हूँ, एक स्टॉक और हो गया टाइटन। ये सब बातें मैं जो आपको बता रहा हूँ ये आपको कोई नहीं बताएगा, या बताने वाले भी बहुत हैं तो सुनता कौन है। लेकिन मैं आपसे यही चाहता हूँ कि अगर आपको कोई बता रहा है तो आप उसको सीरियसली लीजिए। टाइटन में भी मैं तीन चार दिनों से लगातार बियरिश हूँ और बढ़िया प्रॉफिट भी दिया है। और मैं आपसे चाहता हूँ कि आप इसमें ज़रा PIVOT POINTS को लगाइएगा और खुद से अपनी कैलकुलेशन कीजिएगा। दो चार बातें आप समझ लीजिए। पहली चीज़, अंधों की तरह आपको बिल्कुल फॉलो नहीं करना है, समझिए, बैक टेस्ट कीजिए, चीज़ों को बैक टेस्ट कीजिए। और अगर आपको ट्रेड करना ही है, एक क्वांटिटी के साथ आप कर सकते हो, एक क्वांटिटी के साथ करोगे वो आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा, जिससे आपको लगे कि आप कोई रिस्क नहीं ले रहे हो और आप समझ रहे हो, मतलब सीखने के लिए आप ट्रेड कर रहे हो। और जैसे कि कुछ लोग कॉपी में लिख लिख के ट्रेड करते हैं, उसका कोई सेंस नहीं बैठता। आप कुछ पैसे अगर गंवा भी दोगे बाज़ार में एक शेयर खरीद करके तो कुछ ऐसा नहीं चला जाएगा। चलिए मान लेते हैं पंद्रह सौ के स्टॉक में आपको दो परसेंट का नुकसान हो गया, ठीक है, क्या गया, तीस रुपये गया, क्या गया, कुछ नहीं गया, क्योंकि आप ट्रेडिंग सीख रहे हो और पंद्रह सौ के स्टॉक में अगर आप ट्रेड कर रहे हो तो आज दो परसेंट गंवाए हो, कल को दो चार परसेंट कमाओगे भी। इसीलिए मैं आपसे कहता हूँ एग्जैक्टली रियल ट्रेडिंग करिए। रियल ट्रेडिंग के साथ आप हमारे साथ जुड़ भी सकते हो, हम आपको सिखाने की कोशिश भी करते हैं। हमने आपको खुद का अपना पैटर्न भी दिया हुआ है, उस पैटर्न पर आप PIVOT POINTS लगाओगे, आपको बेटर रिजल्ट्स मिलने के पूरे चांसेस बढ़ जाएंगे। आप सिर्फ और सिर्फ आप कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहते, कुछ और नहीं करना चाहते, तो PIVOT POINTS भी आप पे भी आप ट्रेड करके सीखने की कोशिश कर सकते हो। अगर आपको लगता है अपग्रेड करना है तो आप हमारे साथ भी जुड़ सकते हो, हमारे साथ अकाउंट खोलेंगे, हमें अच्छा लगेगा। अभी के लिए इतना ही, मिलेंगे फिर से किसी अच्छी वाली वीडियोज़ में। तब तक के लिए हंसते खेलते रहिए यार, सीखते रहिए, सिखाते रहिए। चीज़ों को जब आप समझोगे तो मेरी ही तरह आप भी एक लॉस मेकिंग ट्रेडर से एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन जाओगे। इवन आप खुद से अपना पैटर्न भी डिफाइन कर पाओगे। जैसे कि बहुत सारे केसेस में आप स्टॉक्स ढूंढते हो, वहाँ पर आप एक पैटर्न पे ट्रेड करोगे तो आपको ज़्यादा बेटर चांसेस हैं कि वो प्रॉफिट देकर जाए। तो बस यही थी आज की वीडियो। वीडियो जाते जाते लाइक ज़रूर कर लेना, चैनल भी सब्सक्राइब कर लेना। वीकेंड है तो लर्निंग पे पूरा फोकस होना चाहिए, लर्न कीजिए तभी अर्निंग हो पाएगी। अभी के लिए इतना ही, मिलेंगे फिर से, तब तक के लिए शुभ रात्रि। अभी जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो रात के बज रहे हैं नौ, इसलिए मैंने शुभ रात्रि कहा। तो अगर आप ये वीडियो दिन में देखते हो तो बुरा मत मानिएगा, नहीं तो क्या बताएं, बुरा मत मानिएगा क्योंकि मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। <laughs> चलिए जाते जाते एक छोटा सा मजाक किया, अभी के लिए इतना ही, मिलेंगे फिर से, तब तक के लिए बाय।